नमस्काल, फिपी सौनेशा यात्वाराम आपनी हादी स्वागत करोछो विद्ध्यत्य मित्रो, आज आपने नववा पार्ट भुणाणाँ छे पार्ट्चार, सोज अपनी, अपनी चल्ला, विद्ध्यत्य मित्रो, आपने पार्ट चार जोईशू अलाबलब चित्रों के मात्यम से हमें अपनी वेचारेग सक्तियों का विस्तार करने का भी आउसर मिलता है। अलब अलब विशयों पर हमारी सोच बनती है, एक जूसर से हम चर्चा करते हैं, हमारा अध्यान बढ़ता है, किसी भी विशयों पर परने लेखने और बोलने का हमारा आत्र विश्वास बढ़ता है, इस प्रेजन से रखागा यह पास चित्रवर्णन हमारे लिए बहुत होगा, इसलिए आज हम सोच अपनी चित्रवर्णन करेंगे, बच्चों यह चित्र में हमें पहाड, पक्षी, मंदीर, घर, सूरच, सुभका दृष्यों, चर्वाहा, भाग, भैस, किशान, फूल, छोड, तितलिया, बच्चे, नर्जरके पर यह सब दिख रहा है, तो हम च दोस्ते यह चित्रवर्ण करके बताती हूँ, यह एक गाउं का चित्र है, चित्र में सुभका वक्त बताया है, शुबका सुरत निकला हुआ है, कुछ पक्षवी आकास में उड़ रहे है, चलवाहा अपने पक्षू हो को चराने निकल निकला है, किसान हाथ में दंदा खेत की और जा रहा है ऐसा दिखेया है घाव पहाडagner के बित पसा है देखो बचों सित्र में पीछे पहाड़या दिख रही है इसमें चित्र में नाजर के डूर पेड दिख रहे है बच्चे sustain है देख रहे हैं दो बच्चे वह कर रहे हैं वह कर रहा है वह पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं ख्याल से चरवा क्या सोच रहा होगा कि इस्पर ने प्रपुति कितनी सुंदर बनाए हैं तो मैंने मेरी सोच से सोच के हिजाब से मैंने यह भाख्य बनाए तो आप भी चिट्रगों कर आप वी कुछ भी वाक्य देख सकते हो bulna सकते हो यानि अपनी अपनी सोच यह भरना करना इच नहीं तो बच्चों यह फिनर हमें हमें यह चित्रा देखतर हमें वापके बनाने हैं और इसके बारे में सोचना है और लिखना है तो बच्चे ऐसे अपनी सोच अपनी सोच आपको चित्रा बनान करना है अस्तू